Test paper 2, section A, question number 9. Each side of a square is 5 whole two upon three metre long, find its area. माने स्क्वायर की वन साइड दी हुई है, स्क्वायर की वन साइड दी है, इससे एरिया फाइंड करना है। तो area of square equal to क्या होता है? साइड इंटू साइड, या साइड स्क्वायर भी कर सकते हैं। साइड स्क्वायर का है या साइड इंटू साइड। तो इसके सोल्यूशन में जो गिवन है उसको राइट कर लें। Each side of a square five whole two upon three metre. तो एरिया ऑफ स्क्वायर पहले फार्मूला राइट करेंगे। तो area of square equal to side into side. तो साइड हमारा कितना है? फाइव होल टू अपॉन थ्री है। इसी को टू टाइम्स मल्टीप्लाई करेंगे तो five whole two upon three into five whole two upon three. Mix fraction में है, इसको इम्प्रॉपर फ्रैक्शन में चेंज कर लें तो फाइव थ्री जा फिफ्टीन, फिफ्टीन में टू प्लस करेंगे सेवनटीन अपान थ्री इंटू ये भी सेवनटीन अपान थ्री हो जाएगा। अब मल्टीप्लाई कर लें तो डिवाइड तो हो नहीं रहा किसी से कि न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर डिवाइड हो रहा हो, तो सेवनटीन और सेवनटीन का मल्टीप्लाई कर लें कितना होता है? सेवनटीन इंटू सेवनटीन, सेवन सेवन जा फोर्टी नाइन की नाइन कैरी फोर, सेवन वन जा सेवन फोर एलेवन, वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो वन सेवन जा सेवन, वन वन जा one, nine seven one eight, one one two, two eighty nine हो गया। कितना आ गया? Two eighty nine upon three three जा नाइन। न्यूमरेटर बड़ा है, इम्प्रॉपर फ्रैक्शन में है, तो इसका आंसर हम किस में दें? मिक्स्ड फ्रैक्शन में दें। तो नाइन से इसको हम डिवाइड करके मिक्स्ड फ्रैक्शन में चेंज कर लीजिए। तो नाइन से डिवाइड करेंगे टू एट्टी नाइन को, तो नाइन थ्री जा ट्वेंटी सेवन, एट में सेवन माइनस वन, टू में टू माइनस किया जीरो, नाइन उतार लिया आपने, तो नाइन टू जा एटीन, टू टाइम्स गया, नाइनटीन में एटीन माइनस करेंगे वन आएगा। थर्टी टू आपका क्वोशेंट हो गया। तो ये जो होल नंबर है आपका कितना आ गया? थर्टी टू होल, रिमाइंडर आपका वन है तो वन न्यूमरेटर बन गया, डिनोमिनेटर नाइन है तो नाइन राइट कर लिया। और एरिया ऑफ स्क्वायर, इसकी यूनिट क्या राइट करेंगे? क्योंकि मीटर में साइड की यूनिट जो है मीटर में गिवन थी, एरिया की यूनिट स्क्वायर यूनिट होती है। अगर मीटर में गिवन है तो मीटर स्क्वायर हो जाएगा, सेंटीमीटर में है तो सेंटीमीटर स्क्वायर हो जाएगा, तो हो जाएगा मीटर स्क्वायर, तो मीटर स्क्वायर। तो area of square equal to thirty two whole one upon nine metre square, it is the answer.